Hello friends, Prisha Ki Pathshala में मैं जूली आप सबका स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ेंगे NCERT class 5th English का चैप्टर ice-cream man. तो चलिए बच्चों, पोएम शुरू करने से पहले ये जानते हैं। What is cold, sweet and creamy and wonderful to eat. ऐसी कौन सी चीज़ है जो ठंडी है, मीठी है और मलाईदार है, जो खाने में बहुत ही बेहतरीन लगती हैं। Everyone's favourite treat specially on a hot summer day is an ice cream. और वो सभी लोगों को खासकर गर्मियों में बहुत पसंद आती हैं। वो क्या है? वो है ice cream. And everyone's favourite person might just be the ice cream man. और हर एक के लिए उस टाइम सबसे पसंदीदा व्यक्ति होगा, वो कौन होगा? वो होगा ice-cream man. तो चलिए बच्चों, ये पोएम स्टार्ट करते हैं और इसकी मीनिंग समझते हैं। When summers in the city and bricks a blaze of heat, the ice cream man with his little cart goes trundling down the street. In stanza में पोएट कहते हैं, जब गर्मी आती है शहर में तो जो दीवार की ईंट होती है उसमें से भी बहुत तेज गर्मी बाहर निकल रही होती है। तो जो वो ice-cream man है वो आता है अपनी छोटी सी कार्ट लेकर। कार्ट बच्चों उसको कहते हैं जिसमें आइसक्रीम वाला आइसक्रीम लेकर आता है। और जो उसकी कार्ट है उसे घर घर आते हुए लुढ़काकर गलियों में आराम से घूमता रहता है। Beneath his round umbrella, oh what a joyful sight to see him fill the cones with mounds of cooling brown and white. और उसका जो कार्ट होता है उसके ऊपर अम्ब्रेला लगा होता है और अम्ब्रेला के नीचे बहुत ही अच्छी दृश्य दिख रहा होता है, जिसमें जो ice-cream man होता है वो ऊपर तक आइसक्रीम की कोन को फिल कर रहा होता है, मतलब उसकी जो कोन है उसको भर रहा होता है। उसमें बहुत ही ठंडी ठंडी ब्राउन वाइट कलर की आइसक्रीम होती है। वेनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी और chilli thing to drink from bottles of frosty freeze, green, orange, white और पिंक। और उसमें वेनिला, चॉकलेट, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर की आइसक्रीम होती हैं और उसमें बहुत सी ठंडी ठंडी सी ड्रिंक्स भी होती हैं।
और वो जो ड्रिंक्स की बॉटल होती हैं वो बर्फ से जमी होती हैं। फ्रॉस्टी फिज मतलब गैस की फुफकार। और बॉटल का कलर होता है ग्रीन, ऑरेंज, वाइट और pink. His cart might be a flower bed of roses and sweet peas, the way the children cluster round as thick as honey bees. In stanza में जो पोएट हैं उन्होंने आइसक्रीम कार्ट को, जो आइसक्रीम का कार्ट है, उसे फ्लावर बेड से कंपेयर किया है कि flower bed, flower bed means होता है फुलवारी, जहाँ पे आ, फूल लगे होते हैं, फूल क्यारियों में फूल लगे हुए होते हैं। और जो बच्चे हैं उनको हनी बीज बताया है, मतलब मधुमक्खी। और, और उन क्यारियों में रोजेस हैं, स्वीट पीस हैं, और उन पे जिस तरह से मधुमक्खियां जो हनी बीज हैं वो मंडराती हैं, बिल्कुल उसी तरह जो आइसक्रीम कार्ट के पास बच्चे अपना झुंड बना के खड़े रहते हैं और आइसक्रीम लेते हैं, खाते हैं।
तो ये थी poem ice cream man. बच्चों, अगर आपको अच्छी लगी हो, समझ में आया हो, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.